बिहार में BJP ने सीट शेयरिंग को लेकर अभी तक जितने पेच थे सबको दूर कर लिया है, अपनी सहयोगी पार्टियों को मना लिया है और अब गठबंधन कितने सीटों पे चुनाव लड़ने वाले हैं ये तस्वीर साफ हो गई है। वो सारे आंकड़े अब एक एक करके सामने आ चुके हैं। उसमें जो सबसे बड़ा पेच था Chirag Paswan को लेकर, क्योंकि उनको सात सीटें चाहिए थी, ये संभव नहीं था क्योंकि BJP को अपने और सहयोगी चेहरों को भी लेकर चलना था, जिसमें जीतन राम मांझी, जिसमें उपेंद्र कुशवाहा, मुकेश सहनी को लेकर हालांकि अभी भी सस्पेंस बना हुआ है। पशुपति पारस जो कि Chirag Paswan के चाचा हैं और 2021 में जब पार्टी टूटी तो दो खेमे में एलजेपी हो गई थी। यहीं पे BJP को सबसे ज्यादा मुश्किलें आ रही थी और Chirag Paswan वो चेहरा है जो Nitish Kumar के खिलाफ हमेशा से हमलावर रहते हैं और Chirag Paswan वो भी चेहरा है जो 2020 में सबसे ज्यादा अगर किसी को नुकसान पहुंचाए हैं तो वो है जेडीयू। अब यहीं पे BJP को साथ में लेकर चलना बहुत मुश्किल हो रहा था। आ, सीट बंटवारों की जो संख्या है, हालांकि उसकी तस्वीर तो अगले कुछ घंटों में क्लियर होगी, लेकिन जो सोर्सेज बता रहे हैं उसके जरिए मैं आपको बताती हूं कि अभी तक किन किन चीजों पे बात बनी है। सत्रह सीटें BJP की सोर्सेज के हवाले से, सोलह सीटें जेडीयू को दी गई है और इसके अलावा पांच सीटें एलजेपी रामविलास पासवान की यानी Chirag Paswan की पार्टी को। पांच सीटों में सबसे महत्वपूर्ण यह है कि वो हाजीपुर जमुई से लौट के आ रहे हैं। हाजीपुर उनकी पारंपरिक सीट है और इस पे दावा कौन कर रहे थे? उनके चाचा पशुपति पारस, जिन जिनसे अब उनकी बातचीत नहीं है। पशुपति पारस को अब वहां से बेदखल कर दिया गया है और Chirag Paswan अपने पारंपरिक सीट पर यानी अपने पिता की सियासी विरासत संभालने वाले चिराग वहां से चुनाव लड़ेंगे। ये तस्वीर, ये सस्पेंस भी खत्म हो गया है। इसको लेकर जो अन्य सीटें हैं उसके बारे में यह कहा जा रहा है कि अभी चिराग अपनी पार्टी में डिस्कस करके कौन कौन से जिताऊ कैंडिडेट हो सकते हैं वो भी एक बार वो BJP से डिस्कस करेंगे, लेकिन पांच सीटें कंफर्म हो गई है, ये सबसे महत्वपूर्ण पहलू है। अब इसके अलावा और क्या क्या डेवलपमेंट है वो भी हम आपको बताते हैं। पशुपति पारस से BJP ने कोई बातचीत नहीं की है। खबर अब यह भी मिल रही है कि उनकी एक अलग भी बातचीत चल रही है और पशुपति पारस अपने घर पे बैठकर भी बातचीत कर रहे हैं। BJP ने आज उनसे कोई बातचीत नहीं की। अगर किसी को लग रहा है कि कोई शर्त पशुपति पारस की BJP मानने वाली है, मौजूदा वक्त में ऐसी कोई सूरत बनती हुई नजर नहीं आ रही है। लेकिन कुछ लोगों ने चिराग को लेकर कुछ भविष्यवाणियां की थी, उसमें यह कहा गया था कि Chirag Paswan खत्म होने जा रहे हैं, उनकी राजनीति खत्म होने जा रही है। लेकिन इस पूरे प्रकरण में अगर कोई उभरता हुआ चेहरा है तो वो चिराग है, इस लिहाज से क्योंकि 2020 में उनके पिताजी का निधन होता है, 2021 में उनकी पार्टी टूट जाती है, दो फाड़ में हो जाती है। 2020 के विधानसभा चुनाव में उनको बेहतर परिणाम नहीं मिलता है आंकड़ों के लिहाज से। ये और बात है कि जेडीयू की सीटों पर वो नुकसान जरूर पहुंचाते हैं, लेकिन आज की तारीख में Chirag Paswan वो चेहरा है जो BJP जैसी पार्टी से डील करके पांच सीटें हासिल कर लेना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। अब मैं महागठबंधन की यानी इंडी गठबंधन की भी बात करूंगी। अभी तक उन्होंने भी बिहार में सीट शेयरिंग नहीं की है। कहा यह जा रहा है कि आरजेडी की तरफ से आठ से नौ सीटें ही दी जा रही है कांग्रेस पार्टी को और इसके अलावा छह सीटें लेफ्ट को, ऐसी खबरें मिल रही है। अब ये अपने पत्ते कब क्लियर करते हैं इसके लिए भी इंतजार है, लेकिन बिहार में सीटों का जो पेच फंसा हुआ था, जो अभी तक सस्पेंस बरकरार था, वो पूरी तरीके से खत्म हो चुका है।